हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दीप्ति और deepti mishra kitchen में आपका स्वागत करती हूं। और आज मैं बनाने जा रही हूं गुड़ और मूंगफली की चिक्की, जिसे घर पर बनाना बहुत ही आसान है और ये विंटर में बच्चों को और साथ ही बड़ों को भी, सभी को बहुत पसंद आती है। तो चलिए फ्रेंड्स, गुड़ और मूंगफली की चिक्की बनाना शुरू करते हैं। पर उससे पहले अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करना ना भूलें और मेरे चैनल deepti mishra kitchen को सब्सक्राइब जरूर करिए। तो चलिए फ्रेंड्स, गुड़ और मूंगफली की चिक्की बनाना शुरू करते हैं। गुड़ और मूंगफली की चिक्की बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ढाई सौ ग्राम गुड़ लिया है, जिसे मैंने बारीक काट लिया है। और साथ ही हमें चाहिए दो सौ ग्राम मूंगफली के दाने और दो बड़े चम्मच देसी घी। मूंगफली और गुड़ की चिक्की बनाने के लिए हम गुड़ की मात्रा को ज्यादा रखते हैं और मूंगफली की मात्रा को कम रखते हैं। तो फ्रेंड्स, चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पर। तो सबसे पहले हम अपनी मूंगफली को रोस्ट करके रेडी कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने एक पैन लिया है, उसमें सारी मूंगफली के दाने डाल देते हैं और इनको ड्राई रोस्ट ही करना है, हमें देसी घी का यूज नहीं करना है। और मैं गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देती हूँ, क्योंकि जो हमारी मूंगफली है वो बहुत जल्दी जलने लगती है। तो हम इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर ही रोस्ट करेंगे। मूंगफली को रोस्ट करने में हमें लगभग तीन से चार मिनट लग सकते हैं, पर हम इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर ही धीरे धीरे रोस्ट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, चार मिनट हो गए हैं और जो अब मेरी मूंगफली है उनका कलर भी थोड़ा थोड़ा चेंज हो गया है और ये अच्छे से रोस्ट हो गई है। तो अब मैं गैस का फ्लेम बंद कर देती हूँ। और देखिए, आपको आवाज भी सुनाई दे रही होगी, ये चटकने भी लगी है। तो इसका मतलब हमारी जो मूंगफली है वो बहुत अच्छे से रोस्ट हो गई है। तो अब मैं गैस का फ्लेम बंद करके इनको इसी तरीके से पांच से दस मिनट के लिए छोड़ देती हूँ, ताकि ये रूम टेम्परेचर पर आ जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, अब ये बिल्कुल ठंडी हो गई है और अब हम इनका जो छिलका है ऊपर का वो निकाल देंगे। तो हमें इस तरीके से इनको दोनों हाथ से ऐसे रगड़ेंगे। तो ये देखिए, इनके छिलका निकल रहा है और इसी तरीके से रगड़ रगड़ के हम सारी मूंगफली को रेडी कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जो मूंगफली थी और उनके छिलके, मैंने इसमें से छिलके सारे हटा दिए हैं और अब देखिए ये मूंगफली बिल्कुल रेडी है। तो अब हम गुड़ की चाशनी बना के भी रेडी कर लेते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पर। तो सबसे पहले गैस का फ्लेम ऑन कर लेते हैं।
और इसमें मैं एक चम्मच देसी घी डाल देती हूँ और उसके बाद सारा गुड़ डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है, जो हम गुड़ की चाशनी बना के रेडी करेंगे तो सारा प्रोसेस हमें बिल्कुल लो फ्लेम पर ही करना है। हमें हाई फ्लेम या मीडियम फ्लेम बिल्कुल नहीं करनी है, वरना जो हमारी चाशनी है उसका टेस्ट खराब हो सकता है। और फ्रेंड्स, अगर आप जब भी गुड़ की चाशनी बनाएंगी तो जो गुड़ के पीसेस हैं उनको आप छोटे छोटे पीसेस में जरूर काट लीजिए, ताकि हमारी गुड़ की चाशनी बनके बहुत जल्दी रेडी हो जाएगी। तो देखिए गुड़ मेल्ट होना भी शुरू हो गया है। तो देखिए जो हमारा गुड़ है वो पूरी तरीके से मेल्ट हो गया है और अब हम इसको एक से दो मिनट तक पकाएंगे ताकि जो हमें कंसिस्टेंसी चाहिए वो हमें मिल सके। तो और इसको हम लगातार चलाते रहेंगे, वरना जो हमारी गुड़ की चाशनी है वो नीचे लग सकती है। तो देखिए फ्रेंड्स, एक मिनट हो गया है और अब आप देख ही रहे होंगे कि जो गुड़ है वो कितना फोमी हो रहा है। बबल्स देखिए आप कितने बड़े बड़े से इसमें आ रहे हैं। तो अब मैं पहले इसको चेक कर लेती हूँ। तो हम थोड़ा सा गुड़, एक बाउल में मैंने पानी लिया है, उसमें कुछ ड्रॉप्स गुड़ की डाल देते हैं और इसको ठंडा होने देते हैं। और अब हम इसमें से निकाल के देखते हैं। तो देखिए ये अभी सॉफ्ट है, जब तक ये कड़क नहीं हो जाता है तब तक हम इसको पकाते रहेंगे। तो अभी हम इसको एक मिनट और पका लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, दो मिनट हो गए हैं और मैं फिर से अपने गुड़ को चेक कर लेती हूँ और इसको निकाल के दिखाती हूँ मैं आपको। तो अब देखिए ये टूट रहा है ना, इसमें कितनी तेज आवाज आ रही है। तो हमारा जो गुड़ है वो पक के एकदम रेडी हो गया है और मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और सारी मूंगफली इसमें डाल देते हैं। मिक्स कर देते हैं सभी को आपस में। और किचन के प्लेटफॉर्म को साफ कर लीजिए और उस पे थोड़ा सा देसी घी लगा के इसको मैं रेडी कर लेती हूँ। आप चाहो तो किसी भी प्लेट या किसी भी चॉपिंग बोर्ड पे भी आप अपनी जो चिक्की है वो बना सकती हैं। और सारा मिक्सचर हम इस पे डाल देते हैं और एक बेलन लेते हैं, उस पे मैं थोड़ा घी लगा देती हूँ और बेलन की मदद से हम इसको फैला लेते हैं।
फिर से थोड़ा घी लगा लेती हूँ। और आपको सारा प्रोसेस बहुत ही जल्दी करना होगा, नहीं तो हमारी जो चिक्की है वो बहुत जल्दी जमने लगती है। और अब एक चाकू लेंगे और उस पर भी थोड़ा सा घी लगा देंगे और इस पे हम निशान लगा देते हैं ताकि हमारी जो चिक्की है उसी शेप की निकले जिस शेप की हमें चाहिए वो। तो फ्रेंड्स, अब हम इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं जब तक ये आसानी से निकल नहीं आए। तो देखिए फ्रेंड्स, अब ये ठंडी हो गई है और अब मैं इसको निकाल के दिखा देती हूँ आपको। ये देखिए कितने अच्छे से टूट रही है। अगर आप इसको किचन प्लेटफॉर्म पे बनाएंगी तो ये बहुत ही इजीली निकल जाती है इस पे। अगर आप चाहें तो अपने चॉपिंग बोर्ड पे भी इसको बना सकती हैं। जहां से हमने निशान लगाए थे ये वहां से इजीली कट जाएगी। ये देखिए कितने अच्छे से टूट रही है। और देखिए मैं आपको और तोड़ के दिखा देती हूँ। तो ये देखिए, देखिए कितने अच्छे से टूट रही है। ये देखिए जहां से हमने निशान लगाए हैं वहां से ये आसानी से टूट जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरी गुड़ और मूंगफली की चिक्की बनकर एकदम रेडी है। तो जब भी आप गुड़ और मूंगफली की चिक्की बनाएंगे तो जो गुड़ की चाशनी है उसको बहुत ही ध्यान से बनाना है और इसको लगातार चलाते हुए बहुत ही हल्की गैस पे आपको चाशनी बनानी है। और जब भी आप पानी में उसकी ड्रॉप्स डालेंगी और उसको आपको तोड़ के देखना है कि अगर वो एकदम टूट के आवाज कर रही है तो चाशनी बिल्कुल एकदम रेडी है। और जल्दी से गैस का फ्लेम बंद करके आप तुरंत उसमें अपनी मूंगफली डाल के और अपनी चिक्की रेडी कर लेंगी। और अगर आपके जो ड्रॉप्स हैं वो सॉफ्ट हैं तो इसका मतलब है कि जो चाशनी है वो बनके रेडी नहीं हुई है, तो उसको आप कुछ सेकंड और पकाइए और फिर थोड़ी देर में आपकी चाशनी बनके रेडी हो जाएगी। तो देखिए मेरी भी गुड़ और मूंगफली की चिक्की बनके रेडी है। तो फ्रेंड्स, मेरी गुड़ और मूंगफली की चिक्की बनकर एकदम रेडी है। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करना ना भूलें। और मेरे चैनल deepti mishra kitchen को जल्दी से सब्सक्राइब करिए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं new video with new recipe के साथ। Okay, bye.